यह पाठ चक्रीय चतुर्भुजों पर होगा, लेकिन पहले सहचक्रीय बिंदुओं पर एक त्वरित पुनरावलोकन। समवृत्त बिंदुओं से अभिप्रेत है कि दो या अधिक बिंदुएँ जो एक ही वृत्त पर स्थित हैं। यदि हमारे पास किसी भी स्थिति में बिंदुओं की एक जोड़ी है तो हम उन बिंदुओं के माध्यम से एक वृत्त खींच सकते हैं।
अलविदा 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 अलविदा।
वास्तव में हम दो ही बिंदुओं के माध्यम से अनंत अलग अलग वृत्त खींच सकते हैं। हम तीन बिंदुओं के माध्यम से एक वृत्त भी खींच सकते हैं, जब तक कि तीन बिंदु एक सीधी रेखा पर नहीं होते। तीन बिंदुओं के माध्यम से केवल एक संभव वृत्त खींचा जा सकता है, इसलिए इसे अद्वितीय वृत्त कहा जाता है। यह प्रमेय यह भी कहता है कि किसी भी त्रिभुज के शीर्ष बिंदु वृत्तीय होते हैं। तो हम कह सकते हैं कि सभी त्रिभुज चक्रीय होते हैं।
धन्यवाद, अलविदा।
आप।
बहुभुज के शीर्षों के माध्यम से खींचे गए वृत्त को व्यासवृत्त कहा जाता है। तो अगर हम चार बिंदुओं के माध्यम से एक वृत्त बनाने की कोशिश करें, एक चतुर्भुज चक्रीय, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, बहुत सारे विभिन्न प्रकार के चतुर्भुज चक्रीय होते हैं।
तुम।
वे किसी विशेष नियम का पालन करने के लिए प्रकट नहीं होते हैं। उन्हें नियमित होने की आवश्यकता नहीं है और बाजुओं को समानांतर होने की आवश्यकता नहीं है। हम कैसे साबित कर सकते हैं कि एक चतुर्भुज वृत्तीय है या नहीं? निम्नलिखित प्रमेय सभी चक्रीय चतुर्भुजों के गुणों का प्रमाण करते हैं। साथ ही यह भी साबित करते हैं कि एक चतुर्भुज चक्रीय है या नहीं। हम साबित करने से शुरू करेंगे। एक चक्रीय चतुर्भुज के विपरीत कोणों का योग 180 डिग्री होता है। इस आरेख में ABCD एक परिचक्रीय चतुर्भुज है और वृत्त का केंद्र O है। त्रिज्या OB और OD को खींचिए, जो केंद्रीय कोण O को कोण O1 और कोण O2 में विभाजित करती है। कोण O1 कोण A का दोगुना है, इसीलिए यह 2x है। क्योंकि वक्र BD द्वारा केंद्र में उत्तीर्ण कोण परिधि पर उत्तीर्ण कोण का दुगुना होता है। कोण 02 और कोण 01 एक पूर्ण चक्र बनाते हैं, इसलिए उनका योग होता है 360 डिग्री।
इसका मतलब है कि O2 बराबर होता है तीन सौ साठ डिग्री माइनस टू एक्स। O2 कोण C का दोगुना है, क्योंकि वे दोनों प्रमुख छाप BD द्वारा उत्पन्न होते हैं। तो कोण C बराबर होता है 180 डिग्री माइनस x। लेकिन कोण A बराबर होता है x, इसलिए कोण C प्लस कोण A बराबर होता है 180 डिग्री।
आप आप।
इस प्रमेय का उल्टा या उलटा तर्क यह है कि अगर हमें एक चतुर्भुज दिया गया है जिसके विपरीत कोण पूरक हैं, इसका अर्थ है कि वे 180 डिग्री तक जोड़ते हैं, फिर चतुर्भुज चक्रीय है। हम जानते हैं कि चतुर्भुज ABCD पर कोण B और कोण D का योग 180 डिग्री होता है। चलो B को x मान लेते हैं, तो D बराबर होता है 180 डिग्री माइनस x। यदि तीन बिंदु A, C और D एक वृत्त पर स्थित होते हैं, तो हम इस तरह से वृत्त को स्केच कर सकते हैं। चलो मान लेते हैं कि बिंदु B वृत्त पर नहीं है, यह वृत्त के भीतर या बाहर हो सकता है। यदि हमें AB पर वह बिंदु मिल गया होता जो वास्तव में वृत्त पर स्थित होता, जिसे हम B1 कहते हैं, हम जानते हैं कि यह कोण D के पूरक कोण बनाएगा और x के बराबर होगा। लेकिन यह काम नहीं करेगा, क्योंकि कोण B1 तब तक उसी आकार के नहीं हो सकते हैं जब तक वे एक ही स्थान पर नहीं होते। इसलिए बिंदु भी वृत्त पर स्थित होता है और ABCD एक चक्रीय चतुर्भुज होता है। इसे विरोधाभास द्वारा साबित करने के रूप में जाना जाता है।
आप।
क्या आपको याद है वृत्त के एक ही सेगमेंट में कोणों के बारे में सिद्धांत सीखने की बात? यदि एक रेखाखंड एक ही ओर रेखाखंड के दो बिंदुओं पर समान कोण मापता है, तो चार बिंदु समवृत्तीय होते हैं। ये एक और तरीका है तय करने का कि क्या चार बिंदु एक चक्रीय चतुर्भुज बना रहे हैं। चक्रीय चतुर्भुजों के बारे में प्रमेय वृत्त ज्यामिति में कई अलग-अलग समस्याओं को हल करने में हमारी मदद करते हैं। उदाहरण के लिए, क्या एक वर्ग एक परिचक्रीय चतुर्भुज है? हमें पता है कि सभी आंतरिक कोण समकोणीय हैं, इसलिए सभी विपरीत कोणों का योग 180 डिग्री होता है। इसका अर्थ है कि वे पूरक हैं। और चूँकि विपरीत कोण पूरक होते हैं, हमने साबित कर दिया है कि सभी वर्ग चक्रीय होते हैं। और रोम्बस के बारे में क्या? क्या एक रोम्बस एक चक्रीय चतुर्भुज है? हम जानते हैं कि एक रोम्बस के विपरीत कोण समान होते हैं, लेकिन केवल वही तरीका है जिसमें विपरीत कोण पूरक हो सकते हैं। अगर वे 90 डिग्री के बराबर हों, तो केवल वह समचतुर्भुज जो एक चक्रीय चतुर्भुज है वह एक वर्ग है।
एक और उदाहरण देखते हैं। हमें एक चक्रीय चतुर्भुज PQRS दिया गया है। कोण S और R प्रत्येक 80 डिग्री के बराबर हैं। हमें साबित करना होगा कि PQSR के समांतर है। कोण P कोण R के पूरक है, क्योंकि हमें पता है कि PQRS एक परिचक्रीय चतुर्भुज है। तो P बराबर है 100 डिग्री। कोण Q के लिए भी यही सच है। अब हम देख सकते हैं कि कोण P प्लस कोण S बराबर होता है 100 डिग्री प्लस 80 डिग्री, जो 180 डिग्री के बराबर होता है। दूसरे शब्दों में कोण P और कोण S पूरक हैं, लेकिन वे भी वही जोड़ी की रेखाओं और ट्रांसवर्सल के बीच में स्थित होते हैं। वे सह आंतरिक कोण हैं। तो हम निष्कर्ष कर सकते हैं कि PQSR के समांतर है, क्योंकि सह अंतर कोण पूरक हैं। अंतिम उदाहरण, इस आरेख में हमें दिया गया है कि कोण Q3 बराबर है 30 डिग्री और हमें कुछ अन्य कोणों के आकार का पता लगाने की आवश्यकता है। कोण S2 कोण Q3 के लिए एक वैकल्पिक कोण है और रेखाएं OS और QR समानांतर हैं। तो S2 बराबर है Q3 जो 30 डिग्री है। अब चलिए कोण P ढूंढते हैं। कोण Q2 30 डिग्री के बराबर है क्योंकि OQ और OS बराबर त्रिज्या होते हुए समद्विबाहु त्रिभुज बनाते हैं। तो कोण 0 1 1 से घटा 60 डिग्री के बराबर होता है, जो 120 डिग्री के बराबर होता है। कोण P वृत्त के केंद्र में कोण के सिद्धांत के कारण कोण O1 के आधे आकार का होता है, इसलिए कोण P 60 डिग्री के बराबर होता है। अब हमें कोण R ढूंढना होगा। PQRS एक चक्रीय चतुर्भुज है। इसका मतलब है कि कोण R कोण P के पूरक है, इसीलिए कोण R 120 डिग्री के बराबर है। संक्षेप में, यदि आप दिखा सकते हैं कि एक जोड़ी के विपरीत कोण पूरक हैं, तो आप साबित कर सकते हैं कि एक चतुर्भुज चक्रीय है। यह तार्किक रूप से अनुसरण करता है कि दूसरी जोड़ी भी पूरक है। यदि एक रेखाखंड रेखाखंड की एक ही ओर दो समान कोणों को उत्पन्न करता है, तो चार बिंदु चक्रीय होते हैं।